नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है Shivay Astrologer में। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे गुरु को लेके, यानी कि गुरु अगर हमारी जन्म कुंडली में द्वितीय भाव यानी सेकंड भाव धन भाव में हो, कुटुंब भाव में हो तो क्या परिणाम होते हैं। इससे पहले हमने प्रथम भाव के ऊपर भी वीडियो बनाया था और हमारे इस यूट्यूब चैनल पे अभी नवमांश की वीडियो सीरीज भी चल रही है, नवमांश कुंडली को कैसे फलित किया जाए। बहुत महत्वपूर्ण होती है नवमांश कुंडली, क्योंकि ग्रह जो लगन में बैठा होता है वो सबसे ज्यादा जो रिजल्ट देने वाला होता है वो अपने नक्षत्र का, साथ में नवमांश का भी। इसलिए उनके भी वीडियो देखिए, उनसे भी आपको लाभ रहेगा। और मेरा ये जो यूट्यूब चैनल है इसको सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको आने वाले जो वीडियो है वो मिलते रहे। नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें। तो प्रारंभ करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो में हम क्या-क्या महत्वपूर्ण बातों की जानकारी लेंगे, तो आप जो है ये वीडियो संपूर्ण देखें, क्योंकि ये जो वीडियो होगा ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होगा। इसमें जो है हम गुरु को फलादेश कैसे करें, फलादेश सीखना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि अच्छे और बुरे परिणाम तो हम बताएंगे ही, वो परिणाम तो आपको यूट्यूब में बहुत सारे ज्योतिषाचार्य अपने अलग-अलग वीडियो में बताते ही हैं, लेकिन सारे व्यक्तियों के ऊपर वो परिणाम ऐसे के ऐसे लागू हों ये संभव नहीं है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की जन्म कुंडली अलग है। क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की जन्म कुंडली में गुरु तो सेकंड भाव में मिल जाएगा, लेकिन वहां पे राशि बदल सकती है, वहां पे जो है उस ग्रह की युति बदल सकती है, उस ग्रह के ऊपर किसी न किसी ग्रह की दृष्टि बदल सकती है। तो इस प्रकार परिणाम एक जैसा नहीं हो सकता, लगन बदल सकता है, गुरु की योग कारकता बदल सकती है। तो इस प्रकार आप जो है वो अपनी जन्म कुंडली में थोड़ा सा इसका आकलन कैसे करें वो सीखें। इसके साथ मैं इस जन्म कुंडली पे उसका आकलन करके बताऊंगा, साथ में आपको जो है वो अच्छे और बुरे परिणाम क्या-क्या होते हैं, अगर अच्छा है तो क्या परिणाम रहेगा, बुरा परिणाम होगा तो क्या-क्या होगा, उन सब विषयों पे हम चर्चा कर लेंगे। सबसे पहले जो महत्वपूर्ण है वो फलादेश कैसे करें, इसको सीखना बहुत जरूरी है। तो देखिए, जो भी आपकी जन्म कुंडली है, जिस भी लगन की जन्म कुंडली है, पहले तो ये देखिए कि उस लगन में गुरु की क्या उपयोगिता है। जैसे हमने ये कर्क लगन की जन्म कुंडली ली, तो इसमें गुरु जो है वो सृष्टेश है, यानी कि नौकरी के मालिक है, नौकरों के मालिक है, ऋण के मालिक है और रोग के मालिक है, कर्ज के भी मालिक है। इनके साथ जो है वो गुरु मालिक है भाग्य के, लंबी यात्राओं के, पिता के, पिता के सुख के और हमारी उच्च शिक्षा के। तो यानी कि गुरु जो है वो भाग्य भाव का है, इसलिए इसे इस राशि के जो दुष्प्रभाव है इसका दोष नहीं लगेगा। और गुरु जो है वो अच्छे घर में बैठ जाएगा तो फिर उसे नवे भाव की योग कारकता का फल मिलेगा और छठे भाव के जितने शुभ परिणाम है उन्हीं का फल मिलेगा, अशुभ परिणामों का फल नहीं मिलेगा। तो ये तो हुआ एक बात। तो आप ये माने कि गुरु जो है वो नवमे से सेकंड हाउस में बैठ गए तो आप ये कह सकते हो कि भाई लाभदायक है। तो आप इस तरह से पहले अपनी जन्म कुंडली में गुरु का जो आकलन है उसको थोड़ा सा निकालें। फिर गुरु को ये देखें कि भाई गुरु जो यहाँ पे बैठा है वो किसके साथ बैठा है, तो किसी के साथ युति है तो उस घर के उसके मालिक को उसके साथ जोड़े कि भाई कैसा मित्र है या शत्रु है। उसके बाद जिस राशि में बैठा है उसका स्वामी कहाँ है, यानी कि यहाँ पे सूर्य की राशि में बैठा है, सूर्य छठे घर में बैठा है, तो गुरु जो है वो छठे घर से जुड़ गए, तो अर्निंग के लाभ होने शुरू हो गए। अब गुरु जो है वो जन्म कुंडली के अंदर देखना है किसके नक्षत्र में, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमने देखा कि गुरु जो है वो सिंह राशि में है, तो सिंह राशि के अंदर तीन नक्षत्र चलते हैं, केतु का नक्षत्र चलता है, उसके बाद शुक्र का नक्षत्र चलेगा और उसके बाद आएगा स्वयं सूर्य का नक्षत्र। तो आप यहाँ पे गुरु की डिग्री देखिए, तो गुरु यहाँ पे 20 डिग्री का है। 20 डिग्री के अंदर क्या होगा कि आपको यहाँ पे चलेगा शुक्र का नक्षत्र, पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र, ये शुक्र देवता का है। तो शुक्र देवता चतुर्थ भाव में बैठे, तो अगर हम आकलन लेंगे तो भाई गुरु जिसके नक्षत्र में है वो स्वराशि का हो गया, चतुर्थ भाव में मालव्य योग में बैठा है और गुरु भाग्य का मालिक है, तो यह तो लाभ हो गया। तो इस तरह से आपको ये आंकलन लेना है कि भाई आपका जो गुरु है वो सही है या बुरा है। फिर आपको देखना है कि इस गुरु पे कोई अशुभ ग्रह की दृष्टि तो नहीं है। जैसे यहाँ पे सबसे पहले अगर रहे तो शुक्र की दृष्टि नहीं है, फिर मंगल की क्या दृष्टि आ सकती है, तो मंगल की तीन दृष्टि होती है, चार, सात और आठ। तो मंगल की जो दृष्टि है वो यहाँ पे आठ दृष्टि यहाँ तक ही आएगी, यानी केतु पे मंगल की दृष्टि हो सकती है। इसके बाद बुध की दृष्टि नहीं है, सूर्य की नहीं है, राहु की, क्या राहु की दृष्टि हो सकती है? तो राहु की सातवीं दृष्टि यहाँ आती है, आठवीं और नौवीं, छठे घर में बैठे हुए राहु की दृष्टि है गुरु पे। तो आप थोड़े से आकलन ये भी ले कि राहु की दशा अंतर्दशा में छठे भाव के परिणाम गुरु तीव्र गति से देगा और उस समय आपको पीड़ा भी हो सकती है, यानी कि परिवार के संबंधित कुछ आपके उतार चढ़ाव आ सकते हैं। उसके बाद किसकी और दृष्टि है? शनि की दृष्टि है, शनि की सात और आठ, यहाँ पे शनि की दृष्टि नहीं है। चंद्रमा की दृष्टि है, चंद्रमा की भी सातवीं दृष्टि होती है, वो भी यहाँ पे नहीं है। इसका मतलब है कि गुरु जो परिणाम देगा उसमें सूर्य के, उसके नक्षत्र स्वामी शुक्र के और राहु के परिणाम आपको होंगे। फिर उसको नवमांश में देख सकते हो मजबूती के तौर पे कि गुरु यहाँ से नवमांश में गया है आपके शुक्र की राशि में और चतुर्थ भाव में। चतुर्थ भाव में गुरु अच्छा है तो हम कहेंगे कि यहाँ पे शत्रु राशि तो है लेकिन चतुर्थ भाव केंद्र में गया है तो गुरु अच्छा ही परिणाम देगा। तो इस जन्म कुंडली में हम आंकलन लगाएंगे कि गुरु जो है वो शुभ है, तो हम शुभता के परिणामों को देखेंगे। तो आप अपनी जन्म कुंडली में इस तरह से शुभ और अशुभ के आंकलन लगाइए, क्योंकि धन भाव जो है ये बहुत ही क्रिटिकल भाव है। ये एक ऐसा भाव है जिसको हम ये कहेंगे ये एकदम किनारे पे बैठा हुआ भाव है, क्योंकि इसके ठीक सामने हमारी मृत्यु बैठी है, आठवां भाव। अगर कोई अशुभ ग्रह आठवें घर में बैठा है तो अपनी सातवीं दृष्टि से इसको देख के यहाँ पे उस ग्रह को या गुरु को निष्फल कर देगा, बहुत ही भयंकर बुरा फल दे देगा।
तो इसको आपको समझना बहुत ही अत्यंत जरूरी है। तो आपको ये देखना है। तो इस तरह से आपने जब गुरु का आकलन लगा लिया है कि भाई मेरा गुरु अच्छा है या बुरा है, तो क्या-क्या परिणाम हो सकते हैं। तो अगर आपका गुरु अच्छा है तो आपको क्या परिणाम होंगे? ये धन भाव है, कुटुंब भाव है, गुरु वृद्धि का कारक है। तो गुरु अगर यहाँ पे होगा तो ये वाणी का भी भाव है, तो जातक की वाणी जो है बड़ी ही अच्छी होगी। अगर गुरु अच्छा है, अगर आपकी जन्म कुंडली का गुरु लाभदायक है तो आपकी वाणी बहुत ही अच्छी होगी, आप सुंदर होंगे दिखने में, बड़ी बड़ी आंखें होंगी क्योंकि आंखों का भी भाव है, बड़ी बड़ी आंखें होंगी और सदैव ही अच्छे प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति बनोगे, बोलोगे तो मिठास बढ़ेगी और आपके शत्रु नहीं होंगे क्योंकि ये कुटुंब भाव है। कुटुंब भाव का मतलब है कि गुरु अगर यहाँ पे होगा तो आपके कुटुंब यानी परिवार की वृद्धि करेगा, तो आपके शत्रु भी आपके मित्र बन जाएंगे और वो आपसे शत्रुता नहीं रखेंगे। इसके बाद ये भाव जो है वो हमारी वाणी का है, तो हम स्पष्ट बोलेंगे, सुंदर बोलेंगे, प्रभावशाली बोलेंगे, जिससे कि हम लोगों को लाभ दे। गुरु शुभ ग्रह बैठा होगा तो ये मार्केश भाव है, तो वहां पे अच्छा शुभ वृद्धि वाला ग्रह बैठा है तो हमारी जो बुरा वक्त है या हमारी आयु को कोई नुकसान है उसको भी कम करेगा और हमें दीर्घायु बनाएगा। ये धन भाव है तो हमारे व्यवसाय बनाएगा, हमें अच्छा व्यवसाय करने के लिए और उससे धन कमाने के लिए और संचित पूंजी करने के लिए योग्य बनाएगा। हम अधिक से अधिक धन लाभ इकट्ठा करेंगे, हमारे को सोने का शौक होगा, हीरे जवाहरात बैंक में बैलेंस रखे, अच्छा पैसा रखे अपने हाथ में, ऐसे हमारे शौक रहेंगे और हमें इस चीजों का लाभ रहेगा। जातक अच्छे और मीठे फलों का या मीठे भोजन का, मीठे पकवानों का शौकीन रहेगा, उसे जो है वो सुंदर और मीठे पकवान अच्छे लगेंगे क्योंकि गुरु मीठे को दर्शाता है। और इसके पश्चात जो सबसे ज्यादा लाभदायक है कि गुरु अगर Second bhav me शुभ बैठा हो तो जातक को सरकारी नौकरी के योग बनते हैं, उसका जो धन है वो सिक्योर हो जाता है, उसे हमेशा ही धन प्राप्ति के योग रहते हैं। जातक के समय पे सारे कार्य होते हैं क्योंकि कुटुंब भाव है तो कुटुंब वृद्धि करेगा, इसका मतलब समय आने पे विवाह हो जाएगा और समय आने पे संतान होगी और समय आने पे जितने सुख है, चाहे वो संतान की शादी हो, संतान के बच्चे हो, सब सुख उसे मिलेंगे क्योंकि वृद्धि का ग्रह है तो कुटुंब को वृद्धि करेगा तो उसके देखते देखते ही उसके सामने उसके पूरे कुटुंब की वृद्धि हो जाएगी। अगर गुरु यहाँ पे शुभ बैठा है तो जातक को तेरहवीं वर्ष की उम्र में, यानी कि जातक अगर तेरह वर्ष में होगा तो उसके पिता को धन लाभ होगा और सोलह वर्ष की आयु तक उसे जो है वो अपने परिवार में गाड़ी, घर सब देखने को मिल जाएंगे। और इसके पश्चात जातक सत्ताईस वर्ष में अपनी शादी के और बच्चों के योग देखेगा और तीस वर्ष की आयु में उसे अनेक और विशेष धन लाभ होंगे और और अड़तीस वर्ष की आयु में पत्नी, पुत्र और माता पिता से सुख रहेगा और धार्मिक यात्राएं भी करेगा। ये सब अच्छे गुरु के परिणाम हैं आपके इस Second bhav me. अब अगर गुरु को कोई बुरा ग्रह देख ले या गुरु के साथ अशुभ ग्रह बैठा जैसे राहु केतु शनि, या इस जन्म कुंडली का, या आपकी जो जन्म कुंडली बन रही है उसमें कोई अशुभ ग्रह, जैसे इस जन्म कुंडली में अशुभ ग्रह मान लीजिए बुध है, बुध तीसरे घर का मालिक है और बारहवें घर का मालिक है, अशुभ है बुध। बुध अगर जन्म कुंडली में गुरु को देख ले या गुरु के साथ बैठ जाए तो जातक को धनहीन कर देगा, अशुभ परिणाम देगा। यहाँ पे अगर बुरा ग्रह इसको देख रहा है या गुरु नीच का है या शत्रु राशि में है और शत्रु ग्रह उसको देख रहा है तो जातक ठगी होता है, मिथ्यावादी होता है, भ्रष्ट होता है और अपने कुटुंब का नाशक होता है। अपने भाइयों से, कुटुंब से हमेशा झगड़ा करके अकेला रह जाता है और कुटुंब हीन रह जाता है और जातक अपने पुत्रों से भी विहीन हो जाता है। जातक जो है वो पर स्त्रीगामी होता है। जातक की शादी नहीं होती है या शादी हो जाए फिर भी वो जो है वो पर स्त्रियों में विश्वास रखता है, क्योंकि गुरु द्विस्वभावीय राशि का मालिक है। तो एक साथ उसे दो पत्नी, दो प्रेमिकाएं या दो तरह के योगों में जो है वो लिप्त रहता है। और इसके पश्चात ये जो भाव है ये धन भाव है, तो जातक हमेशा ऋण लेने में, ऋणों में ही, यानी ऋणों के कर्जे चुकाने में, ऋणों के ब्याज चुकाने में, उन्हीं में जिंदगी निकाल देता है, उन्हीं में लिप्त रहता है और उनसे अपना जीवन जो है वो नरक तुल्य बना देता है। क्योंकि यहाँ पे गुरु जो है, क्योंकि ये भाव बहुत महत्वपूर्ण है। इंसान के पैदा होने के बाद जस्ट इसी भाव में हम घुसते हैं, ये जो है वो हमारे जीवन का चक्र है। इस तरह से ये महत्वपूर्ण भाव है और इसके ठीक सामने अष्टम भाव है, तो अष्टम भाव से बैठा हुआ ग्रह इसको देखता रहता है। अगर यहाँ पे शुभ है गुरु तो अष्टम भाव को देखते हुए अष्टम भाव के नकारात्मक प्रभाव को काटता रहेगा, और यहाँ पे कोई अशुभ ग्रह आ जाएगा तो वो अष्टमेश बन के यहाँ पे गुरु को देखता देखता हमेशा ही आपको घृणित कार्यों में, जैसे जुए सट्टे में, आपको लॉटरियों में, शेयर बाजार में, या ऐसे जो भी अनएक्सपेक्टेड धन लाभ के जो योग दिखाते हैं उनमें आपकी जो है वो संलग्नता रहेगी हमेशा। तो इसलिए आप जब भी अपनी जन्म कुंडली में आकलन लगाते हो तो जो मैंने प्रिंसिपल शुरू में बताए हैं उनके द्वारा देखें कि अच्छा है या बुरा है, उसके बाद अच्छे वाले आकलन लगाएं, बुरे वाले भी आकलन लगाएं, वो आप देख के इसका आकलन ले। गुरु अपनी दशा अंतर्दशा में और गोचर में किस तरह के परिणाम लेगा उसको आप आकलन लगा सकते हो। अब तो इसके पश्चात अब मैं आपको इस जन्म कुंडली पे फलादेश करके बताता हूँ। तो आप ये देखिए कि ये जो कर्क लगन की जन्म कुंडली है इसमें गुरु देवता जो हैं वो छठे घर के मालिक हैं और आपके नौवें घर के मालिक, एक योग कारक ग्रह बन गए। तो योग कारक ग्रह तो लाभ देंगे। फिर आप देखिए कि गुरु किस राशि में, गुरु अपने मित्र राशि सूर्य की राशि में, सूर्य जो है वो गुरु की राशि में है, तो राशि परिवर्तन हो गया। अब गुरु जो है वो किसके नक्षत्र में है, गुरु जो है वो जन्म कुंडली के अंदर आप देखोगे तो jupiter यहाँ पे लियो राशि के अंदर 20 डिग्री में बैठा है, यानी कि सिंह राशि में। सिंह राशि में तीन नक्षत्र चलते हैं, सबसे पहला केतु का, शुक्र का और उसके बाद सूर्य का अंतिम नक्षत्र चलता है। तो यहाँ पे पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में होने के कारण यहाँ पे शुक्र के नक्षत्र में है। शुक्र देवता यहाँ पे जन्म कुंडली यानी कर्क लगन की जन्म कुंडली में समग्रह हैं और यहाँ पे जो है वो मालव्य योग में बैठे हैं और शुक्र नरसिंह शुभ ग्रह हैं। तो हम कहेंगे कि गुरु यहाँ पे मजबूत हो गए क्योंकि उनका नक्षत्र स्वामी, राशि स्वामी दोनों ही मजबूत है। इसके बाद आप देखिए कि गुरु भाग्य का मालिक था तो मजबूत था, उसकी राशि के अंदर चंद्रमा बैठा है तो और ही ज्यादा मजबूत है क्योंकि चंद्रमा जल का कारक है और ये राशि भी जलीय राशि है, तो गुरु की एक राशि भी मजबूत हो रही है। दूसरा क्या है कि गुरु की धनु राशि जो है उसके अंदर सूर्य बैठे हैं, सूर्य अग्नि तत्व ग्रह है, ये धनु राशि भी अग्नि तत्व राशि है, तो यहाँ पे भी राशि मजबूत हो रही है और गुरु भी अग्नि तत्व ग्रह है और गुरु भी आपके सिंह राशि में बैठे हैं तो मजबूती दे रहे हैं। गुरु को आप नवमांश में देखोगे तो अग्नि तत्व ग्रहों को अगर आप नवमांश में देखते हो और वो तुला राशि में और धनु राशि में चले जाते हैं तो जातक के वो जो हैं वो पुष्कर नवमांश में आ जाते हैं। तो पुष्कर नवमांश एक बहुत बड़ा राजयोग है, तो यानी कि गुरु पुष्कर नवमांश में होने की वजह से एक शुभ ग्रह है। अब गुरु के ऊपर किसकी दृष्टि है? सबसे पहले गुरु जो है वो अपनी पांचवी दृष्टि से एक दो तीन चार पांच, पांचवी दृष्टि से जो है वो राहु को देख लेते हैं, सूर्य को भी देख लेते हैं, तो सरकारी लाभ देंगे, सरकारी नौकरी बनाएंगे। अब गुरु राहु को देख लेते हैं तो राहु की जो दृष्टता है, राहु की जो नेगेटिव पॉइंट है उनको कम कर देंगे। हाँ, राहु जो है वो स्वयं भी गुरु को देख लेगा, तो यहाँ पे एक छोटा सा माइनस पॉइंट ये बन सकता है कि जातक की शादी में थोड़ा सा डिले आ सकता है, वो भी किस कारण कि जातक नौकरी के कर्म के चक्कर में आके थोड़ा सा अपनी शादी को डिले कर ले, लेकिन फिर भी समय पे हो जाएगा क्योंकि गुरु वृद्धि का कारक है और वो आपका धन भाव में बैठा है, तो सब चीजें समय पे आ जाएगी। राहु नौकरों का कारक है, नौकरों के अंदर हो रही नीचता का कारक है, तो आप ये कह सकते हो कि छठे घर में बैठा है तो नौकरों से कुछ नुकसान हो सकता है, मामा के घर में बैठा है तो मामा के द्वारा कुछ षड्यंत्र का योग बन सकता है, लेकिन गुरु की दृष्टि होने के कारण इतने नुकसान के योग नहीं आएंगे। हम ऐसे चीजों को हम इतना ज्यादा सीरियसली नहीं लेंगे, लेकिन हम यहाँ पे ये देख सकते हैं कि जातक को अपनी वाणी पे हमेशा कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि गुरु यहाँ पे ज्यादा उत्तेजना दिखाते हुए कहीं ना कहीं अशुभ और ऐसा बोलेंगे जिसके कारण हमारे को कुछ पीड़ाएं जरूर रहेगी। तो इसलिए क्योंकि राहु जल्दी और कुछ ऐसे गणित वाक्य बुला देता है जो हमें पीड़ा देता है, बाद में पीड़ा देता है कि हमने ये ऐसा गलत क्यों बोल दिया, क्योंकि राहु इसे क्या करेगा कि अपनी दृष्टि से वाणी अगर है तो कुछ ना कुछ वाणी में ऐसी अशुभता या फिर ऐसा आ, इस जातक के मन में ला देगा कि मैं तो धनी हूं, मैं किसी का भी कुछ भी अपमान कर देता हूं या कोई भी तरह से किसी को नीचा दिखाना, इस तरह के कार्य कर देगा जिससे कि उसके शत्रु भी बढ़ सकते हैं, क्योंकि ये शत्रुओं का घर है। राहु पर यहाँ पे बैठा है तो चुपचाप नहीं बैठेगा, उंगली करता रहेगा। तो इसलिए इस राहु की शांति भी कर सकते हो या पूजा पाठ भी कर सकते हो। तो इस तरह के परिणाम आपको हो सकते हैं। तो जैसे मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया है, पहले फलादेश करना, फिर क्या अच्छे बुरे परिणाम होंगे, और इस जन्म कुंडली के आधार पर मैंने आपको फलादेश करके दिया। तो आप अपने जीवन में भी अपनी कुंडलियों, अपने मित्रों के, अपने भाइयों की कुंडलियों में इस तरह से फलादेश करें। तो आज का वीडियो कैसा रहा आप जरूर बताएं। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।